Hello dear students, कैसे हैं आप लोग सभी। इस संडे के दिन आपका welcome करता हूं और मैं हूं आप लोगों का मैथमेटिक्स का मेंटर om sharma. आपके लिए एक अनाउंसमेंट है जो आपको मैं पिछले वीडियो में बताया, फिर से बता देता हूं। अगर आप इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आप अब अनअकैडमी का जो प्लस प्लेटफॉर्म है उसको आप 7 डेज़ के लिए फ्री में यूज़ में ले सकते हैं। ठीक है, फ्री जो आपका ट्रायल वर्जन है, ट्रायल है 7 डेज़ के लिए, उसको आप फटाफट से अनलॉक करिए, ऐप को इंस्टॉल करिए। Android यूजर्स जितने भी हैं फटाफट से इस काम को करिए और 7 डेज तक आप अनअकैडमी का जो प्लस प्लेटफॉर्म उसको यूटिलाइज करिए, ज़्यादा से ज़्यादा चैप्टर सीखिए और देखिए कि हम वहाँ पर किस तरीके से पढ़ा रहे हैं। ठीक है, तो आपको मैं बताता हूँ कि करना कैसे है। उसके बाद फिर मैं आज आपको जो सिखाने वाला हूँ, एक ट्रिक सिखाने वाला हूँ composite function के ऊपर। एक बहुत शानदार क्वेश्चन हम करने वाले हैं जो कि बहुत कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा सा टफ है, लेकिन उसको आज हम सीखेंगे। एक ही क्वेश्चन करेंगे लेकिन वो एक ही क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है गाइस, तो देखते हैं तो ये करना कैसे है उसके बारे में थोड़ा आपको मैं बता रहा हूँ। ओके, सबसे पहले तो हमारी टीम की तरफ से आपको thank you so much. हमने रिसेंटली 1 लाख सब्सक्राइबर क्रॉस किए आप लोगों की वजह से। आप प्ले स्टोर पर जाइए और अनअकैडमी लर्निंग ऐप को आप वहाँ पर सर्च करिए। ठीक है, आप जब इसको सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर ये वाला आइकन दिखेगा। आप इस वाला आइकन के बाद वो वाली ऐप इंस्टॉल कर लेना, इंस्टॉल it. आप जानते होंगे ये वाला फीचर। जैसे आप इसको इंस्टॉल करते हैं तो फिर वहां पर आएगा चूज your goal. तो आपका गोल क्या है? आपका गोल है आईआईटी में जाना, तो आप चूज उस गोल में चूज करेंगे IIT JEE। IIT JEE को आप चूज करें और IIT JEE को चूज करने के बाद वहां पर आपको शो होगा unlock your 7 days free trial. Unlock कर दीजिए। अनलॉक करने के बाद आपके 7 डेज के लिए अनअकैडमी आपके लिए प्लस वाला जो प्लेटफॉर्म है वो फ्री में आपके लिए अवेलेबल रहेगा। तो जितने भी टीचर्स वहाँ पर पढ़ा रहे, बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स हैं, आप पढ़िए, आपकी जो क्यूरीज है उनको सॉल्व करने की कोशिश करिए। आपको मोस्ट ऑफ the time जब आप फ्री रहते हैं, आपके पास जब टाइम होगा तब एजुकेटर्स आपको अवेलेबल रहेंगे। सो एक्सपीरियंस this one और एक्सपीरियंस करने की कोशिश कीजिए। आप, मैं बता रहा हूँ, श्योरिटी दे रहा हूँ कि आप डेफिनेटली इसको पसंद करेंगे। ब्रीफ में थोड़ी सी डिटेल में बता देता हूँ। 7 डेज के बाद या अगर आप 3-4 दिन में ही अगर कंफर्टेबल हो चुके हैं तो आप फिर जो हमारा पेड वर्जन है उस पर जाएं, जो कि बहुत ही चीप है। उसके बारे में ब्रीफ में आपको दो बातें बताता हूँ। अगर आप 11th class के हैं तो आप 2 साल का सब्सक्रिप्शन लीजिए, ये आपको मिलने वाला है 40,000 का। और अगर आप 12th या 13th में हैं तो फिर आप यूज में लीजिए एक साल का सब्सक्रिप्शन जो कि है 25,000 का। ओके, इस पर भी अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो बिल्कुल इस पर भी मिल जाएगा। यूज this code, मेरा नाम लिख देना ओम सर, ओम सर लिखते ही आपको ये वाली प्राइस भी स्लैश हो जाएगी, ये वाली प्राइस भी कम हो जाएगी। ये 2 साल वाला सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा 36,000 का और ये वाला प्राइस आपको मिलेगा 22,500। Got it guys? तो 22,500 में आप 12 अगर ड्रॉपर हैं तो एक साल का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, और अगर 11th class के हैं तो आप 2 साल का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। तो इस फ्री ट्रायल को एज एन एक्सपेरिमेंट आप देखिए कि कैसे आप पढ़ सकते हैं, कैसे हम वहां पर पढ़ाते हैं। ठीक है गाइस, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये कोड यूज में कैसे लेना है वो वाला स्क्रीनशॉट भी मैं आपको बता देता हूँ। जब आप पेमेंट गेटवे पर आएंगे तो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे कौन सा प्लान आपको लेना है, 1 साल वाला, 2 साल वाला, 6 मंथ्स वाला। ठीक है, तो उसके बाद 10% का डिस्काउंट कैसे लगता है मैंने पिछले वाली स्लाइड में आपको दिखा दिया। यहाँ पर आप लिखिए Om sir apply this referral code, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज का topic super problems on composite function, ये आज हम सीखने वाले हैं। ठीक है, थोड़ा सा ब्रीफ बता दूं किस टाइमिंग पे मैं आपको इस प्लेटफॉर्म पर मिलता हूं। मॉर्निंग में अलजेब्रा के लिए मिलता हूं 11 बजे और इवनिंग में 8 बजे हम डिस्कस करते हैं कैलकुलस की प्रॉब्लम्स, कैलकुलस के बारे में डिस्कशन होता है। ये मेरे बारे में ब्रीफ इंट्रोडक्शन है। आपको जो वीडियो मिल रहा है, मैं कोटा से टीच कर रहा हूँ बेटा आपको, और पिछले 12 सालों से मैथमेटिक्स में कोटा में पढ़ा रहा हूँ। तो इस मेरे इस एक्सपीरियंस को आप यूटिलाइज करिए, ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश कीजिए कि जो मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ज़रूर आपके ये सारे टिप्स, ट्रिक्स, कॉन्सेप्ट आपकी जो जर्नी है IIT JEE जाने की, उसमें ज़रूर काम आने वाले हैं। ठीक है, अनअकैडमी पर जब आप जाएंगे तो आप हम सब टीचर्स को फॉलो ज़रूर करिए। वहाँ पर काफ़ी सारे हम कोर्सेज हैं जो कि फ्री में भी अवेलेबल कराते हैं आप सबके लिए। पेड पर तो आप डेफिनेटली आ ही जाएंगे 1 वीक के ट्रायल के बाद। तो ये मेरी प्रोफाइल है, आप जाइए वहाँ पर मुझे फॉलो करिए। और यहाँ पर जो कोर्सेज मेरे चल रहे हैं उनके बारे में ब्रीफ बता देता हूँ बेटा। एक कोर्स चल रहा है 1 PM पर और दूसरा कोर्स है 6 PM पर। इस वाले कोर्स को और इस वाले कोर्स को, दोनों कोर्सेज को मैं 20 दिसंबर तक कंप्लीट कर दूंगा, जिसमें मैं कौन कौन से मैथमेटिक्स पढ़ाने वाला हूं, कौन कौन से मैथमेटिक्स के ब्रांचेस कवर कर रहा हूं, उसके बारे में आप देखिए। ये वाला जो है इसमें हम करने वाले हैं differential calculus plus integral calculus. Okay, और जो यहाँ वाला कोर्स है इसके अंदर हम कवर करने वाले हैं अलजेब्रा, वेक्टर 3D और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री।
अब बजाइए फिर मैथमेटिक्स में कौन सी बात बची, सभी तो कवर हो गया। कैलकुलस 6 बजे कवर हो जाएगी और 1 बजे 1 PM पे जब आप मुझे मिलोगे तो मैं अलजेब्रा, वेक्टर, 3D और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री ये मैथमेटिक्स के सेक्शन में कवर करूंगा। So see you at 1 PM and 6 PM। अभी एक हफ्ते तो आप आ ही सकते हैं, ठीक है। फटाफट से आप इंस्टॉल कीजिए और इन क्लासेस का पार्ट बनिए। 20 दिसंबर तक हम कोर्स कंप्लीट करने की टारगेट रख रहे हैं। आइए बढ़ते हैं, अब आते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर। ये रहा एक क्वेश्चन जिसके बारे में fx given है, gx given है, सभी बातें गिवन है। अब हमें इस function को फॉग और गॉफ दोनों निकालने हैं। आप देखिए क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है। एक fx given है -1 प्लस मॉड x -2 0 से 4 में, एक gx function given है 2 माइनस मॉड x -1 से 3 के बीच में। फॉग गॉफ की डेफिनेशंस यहाँ पर बना रखी हैं, तो हम भी इसी को बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, बनाते हैं। तो सबसे पहले तो हम फॉग एक्स को बना लेते हैं। यहाँ पर ये बनाया मैंने f of x, क्या बन जाएगा डेटा। मॉड को कर लीजिए ओपन, तो अगर मॉड की वैल्यू 0 से लेके 2 के बीच में है, तो 0 से अगर 2 के बीच में है तो ये जो मॉड है ये नेगेटिव से ओपन होगा और ये 2 माइनस एक्स बनकर आएगा। So ultimately this will become 1 minus x, ठीक है। गौर से देख लीजिए, 2 माइनस एक्स बनेगा अगर 0 से 2 के बीच में रखेंगे, जैसे 1 रखते हैं तो नेगेटिव, तो 2 माइनस एक्स, 2 और -1 1 बन जाएगा और 1 माइनस एक्स से बन जाएगा। और मैं बात कर लेता हूँ 2 से लेके 4 के बीच में क्या होने वाला है। 2 से लेके 4 के बीच में अगर हम जाते हैं तो मॉड प्लस से ओपन होगा और ये डेटा हमारा निकल के आ जाएगा x minus 3। तो मैंने सबसे पहले function fx को सिंप्लीफाई करके लिख दिया। अब मैं आगे बात करता हूं gx की। ओके, ये रहा gx। gx के बारे में देखिए, 2 माइनस मॉड x लिखा हुआ है, तो सबसे पहले कहानी तो है मॉड को हम माइनस से ओपन करेंगे जब जब ये नेगेटिव होगा, बनी बात। और जब ये पॉजिटिव होगा तो फिर मॉड को ओपन हम करेंगे 0 से 3 में मॉड ओपन होगा प्लस से, और ये बन जाएगा अपने पास 2 माइनस मॉड x। Okay, ये है gx और ये है fx। बनी बात, fx भी आ गया है, gx भी आ गया। अब हमें एक्चुअल function निकालना है जो है हमारा फॉग या गॉफ। फॉग दो पॉइंट पर लिखा हुआ, गॉफ भी दो जगह लिखा हुआ, तो सबसे पहले तो हम फॉग निकाल देते हैं, f of g of x। तो f के अंदर हम gx रखने वाले हैं, ये रहा f, तो 1 minus g x, g x minus 3, 1 minus g x and g x minus 3। G x 0 से 2 के बीच में है, gx है 0 से 2 के बीच में और 2 से 4 के बीच में भी gx है।
2 से 4 के बीच में भी gx है। ठीक है, बना दिया f of g of x। अब हमें जो करना है वो ये काम करना है कि gx के दो डेटा हैं तो दोनों को हम एक एक करके रखने की कोशिश करेंगे। पहले हम रखेंगे 2 प्लस x, जब -1 से 0 के बीच में होगा तो पहले हम 2 प्लस x first वाले केस में इसको रख देते हैं। फर्स्ट वाले केस में इसको हम रख रहे हैं 2 प्लस x, okay. तो जहां भी gx है वहां सभी जगह हम ये बना देंगे। इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं तो हम पहुंचते हैं -2 और x lesser than 0। लेकिन इस कंडीशन के लिए 2 प्लस x के लिए x आना कैसा चाहिए था, -1 से 0 के बीच में आना चाहिए था, बट x आना चाहिए था -1 से 0 के बीच में। ठीक है, तो यही डेटा कॉमन आ जाएगा दोनों का। सेकंड डेफिनेशन, 2 माइनस x रखा है, अब 2 माइनस x रखते हैं 0 से 3 के बीच में, तो 2 माइनस x यहां पर रखा जाएगा। सो 1 माइनस 2 माइनस x, यहां पर data 2 minus x greater than 2, फिर वही 2 हटा दीजिए, -2 माइनस x 0, minus से करिए मल्टीप्लाई तो ये बन जाएगा 0 से ज़्यादा आएगा, 2 से कम आएगा। लेकिन फिर से वही बात कि 2 माइनस x लिखने की परमिशन हमें कब है, 2 माइनस x लिखने की परमिशन जब है जब हम जाते हैं 0 से 3 तक, but x has to be from 0 to 3। तो क्या कॉमन आया हमारा यहां से, बस वो हमें पिक करना है। तो इन दोनों का कॉमन ये डेटा बन गया है, और यहाँ 2 0 से 2 है और ये 2 0 से 3 लिखा हुआ है, कॉमन डेटा बनेगा 0 से 2। तो हमने किया क्या है, उस कॉन्सेप्ट को अगर हम सीखें तो हमने कोई महान काम नहीं किया है, जैसे उसने बोला वैसा वैसा हमने इसके अंदर कर दिया है। ठीक है, देखिए कैसे किया है। Fx को डिफाइन कर लिया -1 प्लस मॉड x minus 2, 0 से 4 में मॉड को ओपन किया 0 से 2 के बीच में, तो मॉड ओपन हो गया x minus 2 से, तो यहाँ पर ये नेगेटिव से ओपन होगा, this will become 2 minus x और ये बन जाएगा 1 माइनस x। और 2 से अगर 4 के बीच में डिफाइन करेंगे तो ये पॉजिटिव से ही ओपन होगा। सेकंड केस मॉड x था -1 से 0 के बीच में, नेगेटिव से ओपन करेंगे प्लस बन जाएगा, और 0 से 4 के बीच में अगर हम बात करें 3 के बीच में तो ये पॉजिटिव से ओपन होगा। ठीक है, ये दोनों फंक्शंस को हमने यहाँ पर पहले डिफाइन करके बना दिया है। जब हमने डिफाइन करके इसको बना दिया, अब हम बढ़ रहे हैं इसमें आगे। आगे की तरफ अगर हम बढ़ रहे हैं तो हमने निकाला सबसे पहले फॉग एक्स। तो फॉग में x के अंदर gx रख दिया है, ये रहा x, यहाँ gx रख दिया दोनों जगह, समझ गए। तो इससे डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं, आसान क्वेश्चन होते हैं। अब फिर gx की दो डेफिनेशन है, तो ये रहा gx, gx की दो डेफिनेशन, एक है 2 प्लस x इस वाले डेटा पर और एक है 2 माइनस x इस वाले डेटा पर। तो दोनों को मैंने एक एक करके रखा, एक बार 2 प्लस x, एक बार 2 माइनस x। जहां gx था वहां भी रखा है और दोनों को मैं किया हूं सॉल्व। कैलकुलेशन काफी अच्छी आती है इसके अंदर।
लेकिन 2 प्लस x की डेफिनेशन क्या है वो देख लेनी है। -1 से 0 के बीच में है, तो -1 से 0 के बीच में कॉमन निकालेंगे। ये बोलता है -2 से 0, ये बोलता है -1 से 0, तो दोनों का कॉमन क्या निकल के आएगा? दोनों का कॉमन यही निकल के आएगा जो मैंने यहाँ पर लिखा है कि ये डेटा आ जाएगा अपने पास -1 से 0 के बीच में, ठीक है। सेकंड वाले में अपना डेटा क्या लिखा है 0 से 3, तो कॉमन आया 0 से 2। तो अब तक हमने क्या कर लिया, अब तक हमने इस क्वेश्चन के अंदर ये जो gx वाला पार्ट था इसकी डेफिनेशन दोनों ऊपर वाले में रख दी है, अब बचती है कहानी नीचे वाले में। सो 2 प्लस x first वाली डेफिनेशन हम यहां रखेंगे -3, और ये लिखा मैं 2 प्लस x, ठीक है, और इसको हम करते हैं सॉल्व, तो हम पहुंचते हैं 0 से लेके 2 के बीच में। बट कहानी यह है कि 2 प्लस x जब रखा जाता है तो x आता है -1 से 0 के बीच में। It has to be between from -1 to 0। हम क्या देख पा रहे हैं, कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है। यह है 0 से 2 के बीच में, यह है -1 से 0 के बीच में, nothing is common, so this is rejected, this is rejected. Okay, या फिर मैंने यहाँ पे क्या इक्वल टू का साइन लगा रखा है क्या? नहीं लगा रखा ना, ठीक है। नेक्स्ट वाली कंडीशन कौन सी है इसकी, gx की वैल्यू आती है 2 माइनस x, बना देंगे 2 माइनस x -3, और फिर यहां पर डेटा रखेंगे 2 minus x lesser than equal to 4, बना दीजिए। यहां आता है 0, यहां है माइनस एक्स, यहां है 2। ओके, तो 2 को सब्सट्रैक्ट कर दिया दोनों जगह। अब यहां माइनस से कर दिया हमने मल्टीप्लाई, तो कितना आएगा अपने पास, -2 से बड़ा हो लेकिन 0 से छोटा हो। लेकिन 2 माइनस एक्स वाली डेफिनेशन कब आती है? 2 माइनस एक्स वाली डेफिनेशन आती है 0 से 3 के बीच में। हम पहुंचेंगे, but it has to be between from 0 to 3। तो क्या हमारे पास कुछ मिला? नहीं मिला। ये तो -2 से 0 आ रहा है और ये आया हमारा क्या है 0 से 3। This is also rejected, this is also rejected. एक भी पॉइंट कॉमन नहीं है। अगर हम हमारा function बनाने की कोशिश करें तो ये कितना डेटा आ रहा है इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, -1 माइनस एक्स, और इस वाले को भी सिंपल कर लीजिए, ये कितना बनने वाला है x minus 1। ठीक है, सिर्फ दो डेटा निकल के आ रहे हैं। हम चलते हैं ऑप्शन की तरफ। तो यहाँ पर तीन डेफिनेशन, हमारी तो दो ही डेफिनेशन आई है। एक है -1 माइनस एक्स जब -1 से 0 के बीच में है, और 0 से 2 के बीच में x minus 1। So -1 minus x जब -1 से 0 के बीच में है और 0 से 2 के बीच में अगर हम निकालेंगे तो आएगी x minus 1। Check कर लीजिए, 0 से 2 के बीच में आएगा x minus 1, और वहां निकालते हैं -1 माइनस एक्स, यानी ये वाली बात गलत है। तो हमारा जो function यहाँ पर निकल के आ रहा है एफ फॉग एक्स, वो मैं लिख देता हूँ। क्या आया फॉग एक्स?
फॉग एक्स निकल कर आ चुका है -1 माइनस एक्स, कब से कब तक, -1 से 0 के बीच में, और आया है x minus 1, ये डेटा आया है अपना 0 से 2 के बीच में। सर आपने 0 पर इक्वल टू दोनों जगह लगा दिया है। हाँ बेटा दोनों जगह लगा सकते हो, 0 का डेटा वहां से निकालोगे तो भी -1 आता है, यहाँ से निकालोगे तो भी -1 आता है। तो हमने इसको क्या कंप्यूट कर लिया अभी यहाँ पर, हमने यहाँ पर कंप्यूट कर लिया है फॉग एक्स। इसको कंप्यूट कर लिया हमने फॉग एक्स को। तो क्या किया है, एफ के जो डेफिनेशन थी वहां पर सिंपल साइज से घबराने की कोई जरूरत नहीं कि सर बहुत बड़ा क्वेश्चन हो गया, अरे आसानी से सॉल्व हो जाएगा। कि एफ एक्स है, यहां पर रखा जी एक्स, रख दो जी एक्स, फिर जी एक्स की जो दो डेफिनेशन है वो मैंने एक एक करके दोनों में रखा। दो डेफिनेशन पहले वाली डेफिनेशन में रखी है, देखो यहां पर और यहां पर। फिर जी एक्स की जो दो डेफिनेशन है वो सेकंड वाले -3 वाले में रख दी है और सॉल्व कर लिया। एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप 2 प्लस एक्स ऊपर वाली डेफिनेशन रखते हैं तो 2 प्लस एक्स रखेंगे तभी जब x की वैल्यू का ध्यान रखना है कि -1 से 0 आए, और अब 2 माइनस एक्स रखने वाले तो फिर वैल्यू 0 से 3 के बीच में आनी चाहिए। दो केसेस ऐसे बने जिसके अंदर इसका कॉन्ट्राडिक्शन हो रहा था। जब मैंने 2 प्लस एक्स रखा तो फिर आया 0 से 2, इसके साथ कॉमन नहीं था तो हमको इसको रिजेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। सेकंड वाला केस जब 2 माइनस एक्स रखा तो यहां पर वैल्यू आ रही थी -2 से 0, लेकिन इसकी परमिशन तब थी जब ये 0 से 3 के बीच में आता। ये देखिए, तो वो वाला केस भी रिजेक्ट हो गया, यानी आनी चार डेफिनेशन थी लेकिन आई नहीं, आई सिर्फ दो डेफिनेशन। तो वही बना हमारा ऑप्शन नंबर बी। कितना बन गया है, ऑप्शन नंबर बी हमारा बन गया है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, जो मेरे साथ साथ आप भी ट्राई करेंगे। क्या है अगला क्वेश्चन? गॉफ। गॉफ तो जैसे फॉग किया है वैसे ही गॉफ को करना है। तो क्या चल रहा है, फॉग चल रहा है। तो फॉग तो हो गया है, अब बन रहा है गॉफ। बनाते हैं तो गॉफ ये बनाया गया गॉफ एक्स। तो जी के अंदर एफ एक्स रखा जाएगा, ढूंढ कर लाते हैं जी क्या था। जी है 2 प्लस एक्स और 2 माइनस एक्स, तो बना दीजिए यहां पर 2 प्लस एफ एक्स, 2 प्लस एफ एक्स और 2 माइनस एफ एक्स, और अंदर वाला डेटा भी रख देते हैं हम, उसके अंदर कितना कितना था, -1 से 0 है और 0 से 3 है, -1 से 0 है और 0 से 3 है। अब अगला काम क्या होगा, अब बस हमें एफ एक्स की जगह क्या रखना है, जी एक्स रखना है। एफ एक्स की जगह क्या रखना है, एफ एक्स की डेफिनेशन रखनी है। तो क्या है एफ एक्स की डेफिनेशन, ये रही दो डेफिनेशन है। तो जैसे पिछला वाला क्वेश्चन किया था अब वैसे ही ये होगा। एक बार हम रखेंगे 1 माइनस एक्स 0 से 2 के बीच में, एक बार रखेंगे x minus 3 2 से 4 के बीच में।
ठीक है, तो मैं यहां पर एक बार fx लिख देता हूं ताकि मुझे बार बार पीछे ना जाना पड़े। ओके, तो एक आएगा 1 माइनस एक्स, एक बार बनेगा x minus 3। यहां आएगा ये 0 से 2 के बीच में, चेक कर लेंगे, और यहां आएगा 2 से 4 के बीच में, चेक कर लेते हैं डेटा। 1 माइनस एक्स और x minus 3, 1 minus x और x minus 3, 0 से 2 और 2 से 4। ठीक है, 0 से 2 और 2 से 4 बना दिया। ठीक है, बन गई बात। अब बढ़ते हैं आगे। चलिए fx पता चल गया। अब दोनों का डेटा, अब हमें पेज पलटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फटाफट से हम चारों कंडीशंस यहां पर रखते चले जाएंगे। पहले fx को रख लेते हैं 1 माइनस एक्स। ओके, तो पूरी कंडीशन पर 1 माइनस एक्स रखा जाएगा और इसको हम करेंगे सॉल्व, तो ये पहुंचेगा -2 greater than minus x greater than -1, और हम माइनस से मल्टीप्लाई अगर करें इसके अंदर तो हम पहुंचते हैं 1 से लेके 2 तक। साइन चेंज हो जाता है नेगेटिव से मल्टीप्लाई के बाद, लेकिन 1 माइनस एक्स रखने के बाद आना कैसा चाहिए था, but this should have come as 0 से लेके 2 के बीच में। हमारा कैसा डेटा आया है 1 से लेके 2 के बीच में, तो हम कॉमन निकाल देंगे, 1 से 2 के बीच में ये वाली डेफिनेशन पिक कर देंगे। बन गई कॉमन, फर्स्ट वाला केस सॉल्व हो गया। सेकंड वाले में क्या करना है हमें, 2 प्लस इसी में रखना हमें fx की दूसरी वाली डेफिनेशन जो बन जाएगी x minus 3। Okay, आप अगर मुझसे पहले करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो -1 यहां पर रखूंगा मैं x minus 3, ये नेगेटिव है, यहां आके दोनों साइड ऐड होगा, 3 ऐड होगा, ये बन जाएगा 2 और यहां आएगा 3। बट आगे की कहानी, 2 से अगर ये 3 आता है x minus 3, ये 2 से 3 आया है, तो फिर आना क्या चाहिए था, हमने रखा है x minus 3, ये रखा है x minus 3, तो आना ये कैसा चाहिए था, ये आना चाहिए था 2 से लेके 4 के बीच में। तो क्या लिखेंगे, क्या फाइनल आंसर लॉक किया जाएगा, 2 से 3। गॉट it, simple सी बात। अब क्या करना है, क्या हो चुका है सोचिए। हो ये चुका है कि ऊपर वाले में हमने fx के दोनों डेटा रख दिए, एक बार रखा 1 माइनस एक्स, एक बार रखा x minus 3। 1 minus x जब रखा तो कंडीशन का ध्यान रखा है 0 से 2 वाली का, और जब x minus 3 रखा है तो 2 से 4 वाली कंडीशन का ध्यान रखा है, और दोनों टाइम इसका क्या ले लिया है, कॉमन ले लिया है। अगला वाला काम कैलकुलेशन का ध्यान रखना है, कहीं पर कुछ बड़ गड़बड़ हमसे ना हो जाए। अब अगला काम क्या करना है, इस वाले function को पकड़ेंगे और दोनों रख देंगे। तो पहले वाले में रखा जाएगा 2 माइनस 1 माइनस एक्स और सेकंड वाले में रखा जाएगा 1 माइनस एक्स रख दिया, अब x minus 3। Okay, तो बना देंगे इसको हम। यहां पर लिखा हुआ है 0 से ज्यादा आना चाहिए, 1 माइनस एक्स लेसर देन 3 और x minus 3 lesser than 3। अब आगे आप सॉल्व करिए, थोड़ा बहुत आप भी सॉल्व कर लीजिए, क्या आया है ये, क्या आएगा, क्या कंडीशन है, आप ट्राई करिए। पूरा क्वेश्चन पहला वाला मैंने सॉल्व कर दिया, अब ये सेकंड वाला थोड़ा सा आप सॉल्व करिए, बनाने की कोशिश करिए, डेफिनेटली आपसे क्वेश्चन बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं से कहीं तक भी।
तो आप यहां पर 1 ले लीजिए इधर, so -1, this will become 2, 1 1 कम कर देंगे। ओके, फिर माइनस से हम करेंगे मल्टीप्लाई, ओके माइनस से कर दिया मल्टीप्लाई, तो -2 से 1। अब ध्यान रखो 1 माइनस एक्स रखा है, 1 माइनस एक्स कब आना चाहिए था, ध्यान रखो ये आना चाहिए था जब इसकी वैल्यू 0 से 2 के बीच में रहती है। तो क्या कॉमन निकाला जाएगा इसका, 0 से लेके 1 के बीच का कॉमन निकल के आएगा। कितना आएगा, 0 से लेके 1 के बीच का कॉमन निकल के आने वाला है। अगला वाला सॉल्व करते हैं, यहां पर 3 लिखा हुआ है, 3 बना दीजिए, यहां 3 आएगा, यहां पर 6 आएगा, इधर 3 इधर 6। अब इसके साथ क्या आना चाहिए था, डेटा चेक करो, x minus 3, x minus 3 के साथ आना चाहिए 2 से 4, बट x आना चाहिए था 2 से 4 के बीच में। तो अपना क्या डेटा निकल के आएगा फिर, कॉमन वाला, कॉमन वाला डेटा रहेगा 3 से लेके 4 के बीच में। बन गई बात, बस हमारा function बन गया। अगर हमने कैलकुलेशन सही की होगी तो ये superb क्वेश्चन जो है ना, फॉग और गॉफ स्प्लिट डेफिनेशन में सारा निकाल दिया है। इसको बनाने की कोशिश करते हैं, this will become 3 minus x, ध्यान रखेंगे। ये वाला सॉल्व करते हैं, ये बनेगा x minus 1, इसको ध्यान रखेंगे। ये वाला बन जाएगा x plus 1, इसका ध्यान रखेंगे। x बन गया है और x plus 1, इसको बना लेते हैं, यहाँ 3 बनेगा, this will become 5 minus x, got it. 5 minus x, x plus 1, x minus 1, 3 minus x, और वो रहे सामने वाले डेटा। तो चलिए बना लेते हैं ना फिर ढंग से ही, गॉफ एक्स को लिख ही लेते हैं कि क्या क्या आने वाला है। 4 डेफिनेशन आ रही है, इस बार 5 नहीं आया, 3 माइनस एक्स आ रहा है first, second x minus 1, x minus 1, पीछे वाला x plus 1 और 5 माइनस एक्स, x plus 1 और 5 माइनस एक्स। कब कब डेटा है, 1 से 2 पहला वाला, 1 से 2, सेकंड है 2 से 3, सेकंड है 0 से 1 और लास्ट है 3 से 4। बन गई बात, आंसर मैच कर लें। अब क्या आया हमारा, सर यहाँ इक्वल टू का चक्कर नहीं पड़ेगा कि कहाँ पे क्या रखने वाले हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि कंटिन्यूस function है। आप 2 रख लो यहाँ पर तो यहाँ से भी 1 ही आता है और 2 माइनस 1 यहाँ से भी 1 ही आता है। यहाँ 3 पर रखोगे तो 3 माइनस 1 2 आता है, 3 यहाँ रखो 3 माइनस 2 भी 2 ही आता है और 3 माइनस 1 भी 2 ही आता है। 1 यहाँ रख लो 2 आएगा, 1 वहां रख लो 2 आएगा। आपको सिस्टमेटिक जमा दीजिए, 0 से 1 में आएगा x plus 1, ठीक है, और 1 से 2 में 3 माइनस एक्स, 2 से 3 में x minus 1, 3 से 4 में 5 माइनस एक्स। आइए ऑप्शन मैच करते हैं।
0 से 1 और 1 से 2 में बात करना है, 1 प्लस एक्स आएगा 0 से 1 में, चेक करिए 0 से 1 में 1 प्लस एक्स यानी x plus 1 correct है। और 1 से 2 में 3 माइनस एक्स, 1 से 2 में कितना है 3 माइनस एक्स, 1 से 2 में 3 माइनस एक्स, करेक्ट बात, सही है। अब बात करते हैं डी वाले ऑप्शन की। 2 से 3 में x minus 1 और 3 से 4 में 5 माइनस एक्स, x minus 1 और 5 माइनस एक्स, x minus 1 और 5 माइनस एक्स, करेक्ट बात है, ये भी बन गया, बना दिया हमने। एक बेहतरीन सवाल जो more than one option correct में पूछा गया था उसको हमने बना दिया है, ठीक है। So thank you so much, आप इस वीडियो में बने रहे। मैंने आपको बहुत ही बेहतरीन इसके अंदर कॉन्सेप्ट सिखाया है कि स्प्लिट डेफिनेशन का अगर क्वेश्चन लिखा हुआ हो तो उसको हम किस तरीके से सॉल्व करते हैं। आपको मैंने अनअकैडमी का जो प्लस प्लेटफॉर्म है उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दी, आंसर आएगा BCD, कि वो 1 वीक के लिए आपके लिए फ्री है, ठीक है गाइस। तो उसको आप यूटिलाइज करिए, सीखिए वहां से कुछ। और जब आप हमारे उस पर प्लस प्लेटफॉर्म पर लेते हैं तो आप रेफरल कोड याद रखना, जो मेरा नाम है आपको याद रहेगा, ओम से लिखिए, आपको और 10% का डिस्काउंट उसके अंदर हो जाएगा। तो हम सब मिलकर आपके जो लक्ष्य है IIT JEE जाने का, हम सारे एजुकेटर्स आपको चाहते हैं वहां तक पहुंचाना, तो ज़रूर पढ़िए, हम आपको पढ़ाते रहेंगे। Thank you so much. Video को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, जो आपके व्यूज़ है कमेंट ज़रूर करना गाइज, है ना, मैं पर्सनली रिप्लाई करूंगा, ठीक है। Thank you so much.